हेलो फ्रेंज, वेलकम टु शिवानिस किचन, आज मैं आप लोगों को बेसन खाने के फायदों के बारे में बताऊंगी बेसन का इस्तेमाल कई तरह के वियंजन को बनाने के लिए किया जाता है जैसे कि बेसन की रोटी, धोकला, लड़ू, आदी जो खाने में काफी स्वादिश लगते हैं, लेकिन बेसन खाने में जितना स्वादिश लगता है, उससे भी ज्यादा स्वास्ते को लाप पहुचाता है बेसन खाने से कई बिमारिये दूर होती हैं बेसन में पोटेशियम, मेंगनीशियम, विटामिन B6, विटामिन K, आयरन, केल्शियम, सोडियम, फाइबर, जेंग, कॉपर, विटामिन B1, B2, B9 जैसे तत्व पाय चाते हैं जो स्वास्ते के लिहास से काफ़ी फायदे मन साबित होते हैं तो आईए चांते हैं बेसन खाने से होने वाले फायदो के बारे में बेसन का सेवन कॉरस्ट्रॉल कम करने में मददकार साबित होता है क्योंकि बेसन में फाइबर परियाप्त मात्रा में महजूद होता है साथ ही इसमें अंसाचुरेटिट फैट भी पाय जाता है जो कॉरस्टॉल के स्थर को कम करने का काम करते हैं। इसलिए जिन लोगों का कॉरस्टॉल बढ़ा हो, उन्हें बेसन का सेवन करना चाहिए। बेसन का सेवन करने से एनिमिय की शिकायत दूर होती है, क्योंकि बेसन में आईरन, फॉलेट, प्रोटीन जैसे तत्व पाई जाते हैं। इसलिए अगर कोई बेसन का सेवन करता है, तो इससे शरीर में खून की कमी दूर होती है। बेसन का सेवन हड्यों के लिए काफी फायदमन माना जाता है, क्योंकि बेसन में कैलशम की भरपूर मात्रा पाई जाती है, इसलिए अगर कोई बेसन का सेवन करता है, तो इससे हड्या मसबूत होती है। बेसन का सेवन करने से रोग प्रतिरोधक शम्ता मजबूत होती है, जिसे आप किसी भी तरह के वाइरल इन्फेक्शन से काफी हद तक बस सकते हैं। बेसन का सेवन हाइ ब्रेड प्रेशर वाली मरीजों के लिए काफी फायद मन माला जाता है, इसलिए अगर कोई बेशन का सेवन करता है तो इससे blood pressure control में रहता है बेशन का सेवन वजन कम करने में काफी मददकार साभित होता है क्योंकि बेशन में protein प्रयाप्ट मातर में पाया जाता है जिसके चलते पेट देर तक भरा रहता है जिससे व्यक्ति over eating से बसता है बेसन का सेवन हार्ट के लिए काफी फायदेबन माना जाता है क्योंकि बेसन में घुलेशील फाइबर महजूद होता है इसलिए अगर कोई रोजाना बेसन का सेवन करता है तो इससे हार्ट हेल्थी रहता है गर्बवती महिलाओं के लिए बेसन बहुत ही लाबदायक है इसमें फॉलेट और विटामिन B6 की मातरा अधिक होती है जो प्रेंगनेंसी में काफी जरूरी है इससे कमजोरी दूर होती है और फॉलेट बच्चे के तंतरी का विकास में सायक होता है अगर आपको अकसर नीन से जुड़ी दिक्कते रहती हैं तो बेसन इसमें आपकी मदद कर सकता है बेसन में मौजूद एमिनो ऐसेड, ट्रिप्टोफेन और सेरोटोनिन आपकी नीन में मददगार साबित होंगे ट्रिप्टोफेन आपके दिमाग को शान करने का काम करता है वहीं सेरोटोनिन नीन्द को उत्तेचित करने में मदद करता है बेसन में कैंसर रोधी गुड़ भी शामिल होते हैं बेसन इस्तन कैंसर जैसे घंबीर समस्या के लक्षणों को कम करने में सायक साबित हो सकता है बेसन में सैपोनिन्स नामक फाइटो कैमिकल होते हैं जो कैंसर कोशिकाओं के विकास को रोकने में सायक होते हैं तो दोस्तो अगर आप लोगों को मेरे ये वीडियो थोड़ा सभी helpful लगा हो तो इसे like और share करना ना भूलिएगा और मेरी चैनल को subscribe ज़रूर कीचेगा धन्यवाद